हम भारत के लोग, पहला सेंटेंस है, यहाँ भगत नहीं होते, यहाँ संविधान में नागरिक होते हैं, नागरिक। ना महिलाओं को अधिकार थे, ना अछूतों को अधिकार थे, ना बैकवर्ड क्लास को अधिकार थे, ना किसी को अधिकार थे। तो हम वो इन अधिकारों को छीनना चाहते हैं, उन अधिकारों को लाना चाहते हैं। लेकिन उन्होंने दिखा दिया कि आप मंदिरों में जाओ, वहाँ पर पढ़ाई का, वहाँ पर जाकर के मंत्र पढ़ो, भूखे रहो, वहाँ पर दान करो, वहाँ पर सारी चीज़ें करो, आपके सारे कष्ट दूर होंगे। नहीं तो वो कौन होते ना मानने वाले। हम तो सरकार से बात कर रहे हैं, सरकार ना बीजेपी की ना कांग्रेस की है। यही तो हमें समझना है। जो सत्ता में आ गया, जो चुन करके जीत करके चुन के बहुमत में आ गया, वो फिर देश की सरकार है, वो किसी पार्टी की सरकार नहीं है। और अगर ये नहीं मानेंगे तो फिर हम जनता जनार्दन है, फिर हम अपना वोट के अधिकार से अपना राइट लेंगे।
पढ़ी जा रही है और यहाँ आप SAMVIDHAN CHALISHA की बात कर रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
देखिए, हम संविधान की बात कर रहे हैं, संविधान से देश चलता है, संविधान से सब तमाम नागरिकों के अधिकार मिलते हैं, संविधान से जिन वर्गों को कभी पढ़ने के अधिकार नहीं थे उनको शिक्षा पढ़ने की आज़ादी मिली, और इस संविधान से रोजगार, तमाम चीज़ें मिली, सुरक्षा, न्याय, बराबरी, समानता, बंधुत्व, सब कुछ मिला। और इसीलिए इस संविधान की आज बात करनी है, चालीसा पढ़ना है। पूरे देश में जाके हम अपने लोगों के बीच में बता रहे हैं कि भैया ये तुम्हारे अधिकार हैं, ये अधिकार हैं, ये अधिकार हैं। और वो हनुमान चालीसा इसलिए कर रहे हैं कि 1950 से पहले वो जो स्थिति थी उसी स्थिति को लागू करना चाहते हैं। ना महिलाओं को अधिकार थे, ना अछूतों को अधिकार थे, ना बैकवर्ड क्लास को अधिकार थे, ना किसी को अधिकार थे। तो हम वो इन अधिकारों को छीनना चाहते हैं, उन अधिकारों को लाना चाहते हैं। लेकिन उन्होंने दिखा दिया कि आप मंदिरों में जाओ, वहाँ पर पढ़ाई का, वहाँ पर जाकर के मंत्र पढ़ो, भूखे रहो, वहाँ पर दान करो, वहाँ पर सारी चीज़ें करो, आपके सारे कष्ट दूर होंगे। वो कहते हैं कि अगले जन्म में तुमने पाप किए थे इसलिए इस जन्म में तुम ये हो, और अगले जन्म में तुम अच्छे, इस बार पूजा पाठ करो, हनुमान चालीसा पढ़ो, अगले जन्म में तुम्हें राजा बन जाओगे अपने आप। और हमारा महान संविधान ये कहता है कि तुमने कोई कुकर्म नहीं करे, तुम जितनी योग्यता प्राप्त करोगे उस योग्यता के आधार पे तुम चाय बेचते बेचते भी प्रधानमंत्री बन सकते हो। ये हमारा संविधान कहता है।
निजी क्षेत्र में आरक्षण लागू करो है, अभी भी है,
कहाँ है बताओ?
आप कह रहे हैं इसकी मांग कर रहे हैं।
हाँ तो नहीं निजी, देखिए संविधान के आर्टिकल 16(4) में संविधान SC ST को रिजर्वेशन का प्रावधान है, जो मूल अधिकार है, फंडामेंटल राइट है। ये बात समझने की है। उसमें ये नहीं लिखा है कि उनको कहाँ पर वो रिजर्वेशन होगा। वो इन्होंने आज तक 16(4) के हिसाब से इन्होंने रिजर्वेशन लागू करने के लिए कोई कानून नहीं बनाया।
चाहे कांग्रेस की सरकार थी चाहे ये सरकार है, ये तो खैर तोड़ने पे लगे हैं, वो मूल अधिकार का हिस्सा था। और उल्टा इन्होंने क्या किया, कोई इन्होंने कानून तो बनाया नहीं, वो कानून बनाते तो हमारा सेना में भी, तीनों सेनाओं में भी रिजर्वेशन होता, हमारा न्यायपालिका में भी रिजर्वेशन होता, हमारा राज्यसभा में भी रिजर्वेशन होता और हमारा निजी क्षेत्र में भी रिजर्वेशन होता, अगर ये 16(4) के हिसाब से कानून बनाते। लेकिन उन्होंने बनाया नहीं। जो इन्होंने रिजर्वेशन लागू किया है, जो आर्टिकल 335 के आधार पर जो सरकारी संस्थानों में है केवल वहीं लागू कर दिया, और उसके लिए भी कोई मैकेनिज्म नहीं बनाया कि जितनी शेड्यूल जातियां हैं उन सभी जातियों को उसका बेनिफिट मिले। उसमें भी वो जो जिसको मिलता जा रहा है मिलते ही जा रहा है। तो हम ये कह रहे हैं कि भाई आप उससे 16(4) के हिसाब से कानून बनाओ और हमें पूरे देश में 22.5% हिस्सेदारी चाहिए, वो चाहे धन में हो, धरती में हो, शिक्षा में हो, चाहे वो सेनाओं में हो, चाहे राज्यसभा में हो, चाहे किसी में भी हो, हमें 22.5% इस देश की हिस्सेदारी चाहिए। ये हमारी लड़ाई है।
देश के प्रधानमंत्री तो वो काम कर रहे हैं।
कहाँ बताओ कहाँ कर रहे हैं? हमें तो नहीं दिख रहा। वो तो हनुमान चालीसा पढ़ रहे हैं। हनुमान चालीसा तो हमें अगले जन्म में मिलेगा, लेकिन अगले जन्म में मुझे पता नहीं होगा कि इस जन्म में मैं ASHOK AGYANI था और मैंने क्या किया है ना, वो तो अगले जन्म में देंगे। और हमारा संविधान बाबा साहब का कह रहा कि इसी जन्म में मिलेगा, तो इसीलिए इस जन्म वाले को ख़त्म कर रहे हैं। वो अगले जन्म वाले को मूर्ख नहीं बना सकते ना, इस संविधान से मूर्ख नहीं बना सकते ना, लेकिन उससे हनुमान चालीसा से मूर्ख बना सकते हैं कि अगले जन्म में मिलेगा, इस जन्म में नहीं मिलेगा।
जब देश में लोग हनुमान चालीसा इस समय पढ़ रहे हैं तभी आपको संविधान चालीसा क्यों याद आई?
क्या लगता है सर
इससे पहले आपने कोई ऐसी चालीसा का क्यों नहीं याद किया?
देखो ऐसा नहीं है, हम लगातार लीगल काम कर रहे थे SC ST के कानूनी अधिकार के लिए पूरे देश में पिछले 10 सालों से लड़ रहे हैं, बड़े बड़े केस लड़े हैं, जीते हैं, उनको न्याय दिलवाया। हमारे राजू दादोड़ा जी कर रहे हैं पालघर से, आदिवासी नेता, 5 साल से 6 साल से उनके कानूनी लड़ाई लड़ रहे हैं, वो भी तो चालीसा ही था। लेकिन हमने सड़क पर डोर टू डोर जा करके हमने लोगों को नहीं बताया था, अब हम उन लोगों को बता रहे हैं कि भाई तुम्हारा अधिकार ये है। इतना फर्क है।
इसका मतलब आप समाज में लड़ाई करवाना चाह रहे हैं, जैसे हिंदू मुस्लिम वो मस्जिद के सामने हनुमान चालीसा पढ़ेंगे, वो उसके सामने अजान पढ़ेंगे, तो आप भी चाहते हैं कि ऐसी भी जाके वहाँ पे संविधान चालीसा पढ़े, मतलब लड़ाइयाँ हो।
कहाँ जाके, कहाँ जाके
SAMVIDHAN CHALISHA तो पढ़ी जानी चाहिए।
SAMVIDHAN CHALISHA कहाँ पे पढ़वाने की आप बात कर रहे हैं?
नहीं, कहाँ, हम तो यहाँ पढ़ रहे हैं जंतर मंतर पे।
हाँ, तो कहीं ना कहीं पढ़ तो रहे हैं, कहीं ना कहीं तो पढ़ रहे हैं, उसका रीजन बताइए।
यहाँ कौन सा, यहाँ देखो हनुमान चालीसा भी पढ़ सकते हैं और हम भी पढ़ सकते हैं, यहाँ सबका अधिकार है। यहाँ पर से तय किया हुआ कि यहाँ पढ़ो, और हम अपने लोगों के घर में जा रहे हैं, हम दूसरों के नहीं जा रहे, हम दूसरों की मस्जिद में जाके नहीं पढ़ रहे, हम अपने SC ST के घर में जाके संविधान
क्या लगता है
भाई साहब, सवाल ही आपने
पढ़ेंगे।
बीजेपी कांग्रेस ये अधिकार देगी कभी?
गलत कर दिया। संविधान को पढ़ने से विवाद हो सकता है क्या?
जी जी हाँ।
संविधान को पढ़ने से विवाद हुआ है क्या?
और संविधान को पढ़ने से क्या विवाद होगा, क्या झगड़ा होगा क्या?
संविधान ने तो जम्मू कश्मीर की समस्याओं का हल खोज दिया।
हाँ हाँ,
आपका सवाल ही गलत है महोदय, आपका प्रश्न ही गलत है।
क्या लगता है बीजेपी कांग्रेस कभी इन अधिकारों को देगी?
नहीं, प्रश्न गलत है उनका। कह रहे संविधान को लेके बवाल हो जाए, कैसे हो
बीजेपी कांग्रेस कभी ये अधिकार देगी
कोई
जाएगा?
बहुजन समाज?
बात नहीं, वो जिससे पूछ रहे हैं
एक एक मिनट, नहीं एक सर थोड़ा शांति रखो।
नहीं सर, वो गलत कंट्रोवर्सी हमसे बुलवाना चाहते हैं।
अरे नहीं नहीं यार, आप अरे देखो,
मैं ये कह रहा हूँ सर, जो बीजेपी या कांग्रेस पार्टी है जिसे लगातार मांग की जा रही है देश के अंदर तमाम पार्टियों द्वारा, छोटी छोटी पार्टियों द्वारा, आपको लगता है कि बीजेपी कांग्रेस आपके मांगों को मांगेंगी और ये अधिकार देंगी?
नहीं तो वो कौन होते ना मानने वाले? हम तो सरकार से बात कर रहे हैं, सरकार ना बीजेपी की ना कांग्रेस की है। यही तो हमें समझना है। जो सत्ता में आ गया, जो चुन करके जीत करके चुन के बहुमत में आ गया, वो फिर देश की सरकार है, वो किसी पार्टी की सरकार नहीं है। और अगर ये नहीं मानेंगे तो फिर हम जनता जनार्दन है, फिर हम अपना वोट के अधिकार से अपना राइट लेंगे।
SAMVIDHAN CHALISHA की बात कर रहे हैं आप, और जी उस तरीके से हनुमान चालीसा की बात, हनुमान चालीसा पढ़ने वाले भी भक्त कहलाते हैं, तो संविधान चालीसा पढ़ने वाले क्या कहलाएंगे?
हम नागरिक हैं, भारत के नागरिक, हम भारत के लोग, पहला सेंटेंस है।
भारतवासी,
यहाँ भगत नहीं होते, यहाँ संविधान में नागरिक होते हैं, नागरिक, ये फर्क है।
देखिए, संविधान चालीसा पढ़ने का मतलब
वो भी मूल निवासी।
और नहीं नहीं, नागरिक मूल निवासी।
यह है कि संविधान में पूर्ण आस्था प्रकट करना।
हाँ,
SAMVIDHAN CHALISHA का मतलब यहाँ यह है कि संविधान में पूर्ण आस्था प्रकट करना और पूरा विश्वास प्रकट करना, ये SAMVIDHAN CHALISHA का मतलब है।
बाकी कल करेंगे, कल वहाँ पे इंटरव्यू। नहीं, संविधान को ना मानने का सवाल ही पैदा नहीं होता। नहीं, वो सब संविधानिक है, सब कल चर्चा करेंगे, कल मीटिंग के बाद।
आप संविधान
सब संवैधानिक है, कोई एक्स्ट्रा नहीं है।
को सर्वोपरि।
जो संविधान में अनुच्छेदों में लिखा वही हमने मांग की है, उसको लागू करने की, उससे अलग एक भी मांग नहीं है, ये भी आप समझ लो। ठीक है जी, धन्यवाद, कल मिलेंगे कल।